हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है लॉ ऑफ कॉन्ट्रैक्ट की यूनिट थर्ड का, जो हमारी लास्ट यूनिट है, इसमें रजिस्ट्रेशन ऑफ द फर्म के पार्टनर इंडियन पार्टनरशिप एक्ट 1932 एक्ट के अकॉर्डिंग फर्म का रजिस्ट्रेशन की क्या प्रोसेस है, कि फर्म का जो रजिस्ट्रेशन है वो कैसे होता है। तो फर्स्टली इसके लिए बात करते हैं कि section 56 power to exempt from application of this chapters. Firstly तो सेक्शन 56 बात करता है कि इस अध्याय को लागू होने से छूट देने की शक्ति, कि एग्जेम्प्टेड बात करता है कि सेक्शन 56 बात करता है कि स्टेट गवर्नमेंट्स जो होती हैं वो एग्जेम्प्टेड है कि किस एरियाज़ में वो किसी फर्म के रजिस्ट्रेशन को असेंशियल करें, ज़रूरी करें या उसको छूट प्रदान कर दें, या तो पूरे स्टेट में कर दें उसमें या उसके किसी एक पार्ट्स में कर सकती है। तो इस चैप्टर में ये है कि ये मैंडेटरी नहीं है, स्टेट गवर्नमेंट चाहे तो नोटिफिकेशन जारी करके गजट में कि ऐसे एरियाज़ में एप्लीकेबल कर सकती है कि वहाँ पर ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा। तो ऐसी कंडीशन में इसको सेक्शन 56 को एग्जेम्प्टेड बात की गई है। तो चाहे स्टेट वहाँ पर फर्म को रजिस्ट्रेशन के लिए एसेंशियल कर दे, चाहे तो ना करे। तो सेक्शन 56 बात हमारी ये करता है। फिर इसमें बात आती है सेक्शन, अगर किसी एरियाज़ में फर्म करे ये एक्ट एप्लीकेबल होगा यहाँ पे जिस स्टेट्स में, तब ऐसी कंडीशन में फिर क्या होगा वहाँ पे, तो अपॉइंटमेंट ऑफ द रजिस्ट्रार, तो रजिस्ट्रार का वहाँ पर अपॉइंटेड अपॉइंटमेंट करेगी, ठीक है, नियुक्ति, रजिस्ट्रार की नियुक्ति। तो the state governments may appoint the registrar of a firm for the purpose of this act. इस एक्ट को परफॉर्म करने के लिए, इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए एक रजिस्ट्रार की नियुक्ति करेगी। And may define the areas which in which they shall exercise their power and perform their duty. और वो एरियाज डिसाइडेड करेगी जिस एरियाज में वो रजिस्ट्रार अपनी शक्तियों का और कर्तव्यों का पालन करेगा, अपनी शक्तियों का उपयोग करेगा और अपने कर्तव्यों का पालन करेगा। वो स्टेट गवर्नमेंट्स वो उस क्या कहते हैं अपने अपॉइंटमेंट करने के बाद वो उस एरियाज में उसकी पावर और वो डिसाइडेड करेगी। Every registrar shall be deemed to be a public servants within the meaning of section 1 of Indian Penal Code. तो जो ऐसा person appointed as a registrar होगा तो वो कैसा होगा, पब्लिक सर्वेंट्स होगा। इंडियन आईपीसी के सेक्शन 21 के अकॉर्डिंग वो कौन होगा, लोक सेवक समझा जाएगा। जो आईपीसी के सेक्शन 121 में लोक सेवक की डिफिनेशन दी है, जितने भी अपॉइंटमेंट होते हैं पर्सन्स बाय गवर्नमेंट से अदर प्रोसेस से, तो वो ऐसे पब्लिक ऑफिसर्स माने जाते हैं, लोक सेवक होते हैं, क्योंकि वो पब्लिक के लिए कार्य करते हैं।
अब बात आती है जब एक रजिस्ट्रार के अपॉइंटमेंट होगा, उसके लिए एरिया स्पेसिफिक हो गया, तब ऐसी कंडीशंस में एक एप्लीकेशन फॉर द रजिस्ट्रार, कोई पर्सन अगर अपनी फर्म का रजिस्ट्रेशन कराना चाहता है तब ऐसी कंडीशंस में उसको रजिस्ट्रार के पास एप्लीकेशन मूव करनी पड़ेगी। एक रजिस्ट्रार को एक एप्लीकेशन देनी होगी, आवेदन करना होगा इसमें। The registration of a firm may be effect at any timing by sending by post or delivering to the registrar for the area in which any place of business of the firm is situated or proposed to be situated a statement in the prescribed form and accompanied by the prescribed fees statings. Firm का रजिस्ट्रेशन, अगर फर्म को रजिस्ट्रेशन करना है फर्म का, तो फर्म का रजिस्ट्रीकरण उस क्षेत्र के रजिस्ट्रार को, भाई जिस एरियाज में आपको फर्म रन करनी है या आपको बिजनेस रन करना है, तब ऐसी कंडीशन में उस एरियाज के रजिस्ट्रार को आपको अपना कारोबार जहां पर आपको अपना बिजनेस रन करना है वो स्थान स्थित है जिस एरियाज में, तो वहां पर आप उसको एप्लीकेशन मूव करोगे। और एप्लीकेशन जो दोगे, अपने आवेदन पत्र दोगे, वो किसके द्वारा दोगे? डाक के द्वारा दोगे या किसी भी और तरीके से जो भी कराया जा सके, जैसा भी हो सकेगा। और ऐसी कंडीशन में उसकी जो स्पेसिफिक फीस होगी वो अपने आवेदन पत्र के साथ आपको मूव करनी होगी रजिस्ट्रार को। जिस एरियाज़ में आपको रजिस्ट्रेशन कराना है उस एरियाज़ के रजिस्ट्रार को अपनी एप्लीकेशन बाई पोस्ट के द्वारा आपको भेजनी होगी या कोई और तरीका है उस तरीके से आप उसको भेज सकते हो। तो फर्स्टली जो एप्लीकेशन मूव करोगे आप, तो उसमें क्या होगा आपके पास फर्म का नाम। जब आप फर्म इस्टेब्लिश करोगे तो सबसे पहले कोई बिजनेस रन किया जाता है और उसके लिए फर्म का फॉर्मेशन किया जाता है, भागीदारी का फॉर्मेशन किया जाता है। तब ऐसी कंडीशन में आपको सबसे पहले फर्म का नाम बनाना होता है, तो आपको फर्म का नाम देना होगा उसमें। द प्लेस और principal place of the business of the firm, firm के कारोबार का स्थान या उसका मुख्य स्थान, वही किस प्लेसेस पे फर्म का बिजनेस करेगी वो स्थान, या उसका कोई मुख्य स्थान हो तो वो स्थान दे सकते हो उसमें। फिर है इसका the name of any other places where the firm carries on business, उन अन्य स्थानों के नाम जिनमें फर्म कारोबार चलाती है, भाई एक से ज़्यादा प्लेसेस पे जब फर्म रन करती है, कारोबार बिजनेस चलाती है, तो उस उस प्लेसेस के नेम भी आपको उस एप्लीकेशन में देने होंगे। The date when each partner join the firm, और वो डेट उसमें मेंशन करनी होगी जिस डेट को फर्म के जो पार्टनर्स थे उन्होंने फर्म को ज्वाइन किया था, वो नेम भी आपको मेंशन करना पड़ेंगे, उसमें डेट भी मेंशन करना पड़ेगी। The name in full and permanent address of the partners, partners के फुल नेम और उनके परमानेंट एड्रेस उसमें मेंशन करने होंगे कि फर्म में कौन-कौन पार्टनर्स हैं, उनके पूरे नाम क्या हैं, उनका फुल एड्रेस क्या है, वो मेंशन करना पड़ेगा। The duration of the firm, firm का अवधि क्या है, कि फर्म कितने टाइम से रन करना पड़ रही है, तो ये सारी चीज़ें आपको एप्लीकेशन में मेंशन करनी पड़ेगी। The statement shall be sign by all the partners और by their agent specially authorise in this behalf. कोई भी जितने भी पार्टनर्स हैं वो उसको साइन करेंगे एप्लीकेशन फॉर्म को, और उनके कोई अथोराइज एजेंट है, उन्होंने अथोराइज कर रखा है किसी एजेंट को, तो वो भी करेंगे। ऐसी कंडीशन कौन कौन पर्सन अथोराइज है कि फर्म को रन करने के लिए, तो ऐसी कंडीशंस पे वो पर्सन साइन करेंगे। Each person signing the statement shall also verify in the manner prescribe, और इनका जो साइन इन किया गया हर स्टेटमेंट वेरीफाई किया गया जो प्रिस्क्राइब मैनर दे रखा है। अब बात आती है कि फर्म कौन-कौन से नाम फर्म के हो सकते हैं, कौन-कौन से नहीं हो सकते। फर्म कौन से नाम नहीं रख सकती, कुछ स्पेसिफिक नेमिंग है कि फर्म इन नामों को फर्म में नहीं रखा जा सकता, यानी कोई पर्सन इन फर्म का नाम नहीं रख सकता। तो a firm name shall not contain any of the following words, कि कोई भी फर्म है, फर्म का नाम है, तो फर्म से पहले आप कोई पर्सन ये नाम नहीं रख सकते। जैसे क्राउन है, एम्परर है, एम्प्रेस है, एम्पायर है, इंपीरियल है, किंग है, क्वीन है, रॉयल है। Word expressing of implying sanctions, approval और prerogative of the government except when the state government signifies its consent to the use of such words as part of firm name by the order in written. अगर कोई भी, फर्स्टली तो आप इनका नेम नहीं रखेंगे, अगर कोई पर्सन इस तरह का नेम का प्रयोग करना चाहता है तो राज्य सरकार ने फर्म के नाम में ऐसे शब्दों के उपयोग के लिए अगर अपनी अनुमति दे दी है, आदेश दे दिया है रिटर्न में, तब ऐसी कंडीशंस में आप नाम रख सकते हो, अदरवाइज कोई पर्सन ये नाम नहीं रख सकता, ना क्राउन का रख सकता है, एम्परर, एम्प्रेस, एम्पायर, इंपीरियल, ये फॉलोइंग नेम्स हैं एक्सेट्रा। इनका एक्सप्रेसिव और इम्प्लाइडली जब तक स्टेट गवर्नमेंट्स ने उसको अपनी कंसेंट नहीं दे दी, अपनी सहमति नहीं दे दी और रिटर्न में कोई आदेश नहीं दे दिया है, तब तक कोई पर्सन इस तरह का नाम अपनी फर्म का नहीं रख सकता। सेक्शन 59 इसकी बात करता है रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन की बात करता है। When the registrar is satisfied that the provision of the section 58 has be fully complied with the shall record entry and the statement in the register call the registrar of the firm, registrar of the firm shall file the statement. जब रजिस्ट्रार का समाधान हो जाए, जब वो सेटिस्फाई हो जाए कि सेक्शन 58 में जो प्रोविजन दिए गए, जो उपबंध दिए गए, उन पर क्या कहते हैं पूरी तरीके से सेटिस्फाई हो जाए, उस पर अपना अनुवर्तन दे दें, अपना अनुसमर्थन दे दें या उस पर अपनी राय दे दें, तब वह फर्मों का रजिस्टर नामक रजिस्टर में उस कथन की प्रविष्टि करेगा, अभिलिखित करेगा। भाई फर्म को के रजिस्ट्रेशन के लिए एक रजिस्टर होता है फर्म का, और उसमें वो क्या करेगा, उसकी एंट्री करेगा।
और उसमें वो स्टेटमेंट रिटर्न करेगा उसको और उसको फाइल कर देगा। तब ऐसी कंडीशंस में अगर वो सेटिस्फाई होता है 58 के अकॉर्डिंग तभी वो करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। और ऐसी कंडीशन में अगर वो सेटिस्फाई हो जाता है और वो सारी एंट्री मिस कर देता है, तब ऐसी कंडीशंस में वो फर्म का रजिस्ट्रेशन कर लेता है। और फर्म का रजिस्ट्रेशन करने के बाद वो एक सर्टिफिकेट इशू कर देता है कि उसको उस डेट से वो फर्म रजिस्टर्ड मान ली जाती है और उनको क्या कहते हैं, रजिस्ट्रेशन करना दिया जाता है। अब बात आती है क्या इंडियन पार्टनरशिप एक्ट के अकॉर्डिंग किसी भी फर्म का रजिस्ट्रेशन असेंशियल है? कि अगर कोई पर्सन अपनी फर्म का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहता है तब ऐसी कंडीशंस में फर्म का इफेक्ट क्या होगा? तो effect of non registration firm, section 69 बहुत इंपॉर्टेंट है कि फर्म का रजिस्ट्रेशन मैंडेटरी है या ऑप्शनल है। कि कोई पर्सन अगर फर्म का रजिस्ट्रेशन नहीं कराना चाहता है तब ऐसी कंडीशन में उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे। The Indian Partnership Act does not make the registration compulsory. Indian Partnership Act 1932 जो है वो रजिस्ट्रेशन को कंपलसरी नहीं बनाती है। It is optional, ये वैकल्पिक है, चाहे तो आप कराएँ चाहे तो ना कराएँ। New registration of the firm entail the certain disabilities, hence the registration of the firm is in the interest of the firm and it is the partners. New registration अगर कोई सर्ट उसकी कंडीशन में नहीं कराते हैं तो ऐसी कंडीशन में कुछ सर्टेन डिसेबिलिटीज़ होती हैं कि फर्म के जितने भी पार्टनर्स हैं उनको कुछ इंटरेस्ट है, उनके इफेक्टेड होंगे उस कंडीशन में। अगर आपने फर्म को रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तब ऐसी कंडीशंस में फर्म के जो पार्टनर्स होंगे वो क्या हो जाएंगे, उससे इफेक्टेड हो जाएंगे, कहीं ना कहीं इफेक्टेड होंगे। According to this section the following are the important effect of the non registered. कि ऐसी कंडीशन में कुछ कंडीशन दी गई कि ऐसी कंडीशन में अगर आपने फर्म का रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंसेज होंगे, क्या उसके इफेक्ट होंगे, क्या प्रभाव होंगे पार्टनर्स को ऐसी कंडीशंस में। फर्म का रजिस्ट्रेशन तो इसका मतलब क्या हो गया, एक तरह से होने को तो ऑप्शनल है, चाहे तो आप कराइए चाहे तो मत कराइए, बट इसके इफेक्ट देखकर ऐसा लग रहा है कि फर्म का रजिस्ट्रेशन असेंशियल है। कि फर्म का अगर रजिस्ट्रेशन कोई पार्टनर्स नहीं कराता है तब ऐसी कंडीशंस में उसको ज़्यादा प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। A partner of an unregistered firm cannot sue the firm or any of its partners. अगर फर्म अनरजिस्टर्ड है, फर्म का रजिस्ट्रेशन नहीं कराया गया, तब ऐसी कंडीशंस में अनरजिस्टर्ड फर्म के जो पार्टनर्स हैं उनके बीच में कोई डिस्प्यूट एराइज होता है, चाहे भूत में या पास्ट एंड प्रेजेंट में, तो enforcing the right conferred by the Partnership Act और arising out of the contract of the partnership. The Partnership Act के अकॉर्डिंग या पार्टनरशिप एक्ट के अकॉर्डिंग कोई उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट किया गया, ऐसी कंडीशन में कोई डिस्प्यूट एराइज होता है तब ऐसी कंडीशन में वो पार्टनर एक दूसरे के खिलाफ कोई भी सूट फाइल नहीं कर सकते। फर्स्ट तो ये बात हो गया, अगर फाइन फर्म रजिस्टर्ड नहीं है तो ऐसी कंडीशन में पार्टनर्स ना तो भविष्य में ना प्रेजेंट में कोई, ना तो भूतकाल में यानी कि पहले कोई अगर उनका डिस्प्यूट अराइज हुआ है या प्रेजेंट में कोई डिस्प्यूट अराइज हुआ तो ऐसी कंडीशन में एक दूसरे के खिलाफ सूट फाइल नहीं कर सकते। An unregistered firm cannot file a suit against any third person for enforcing a right arising out of contract. या कॉन्ट्रैक्ट के अकॉर्डिंग कोई थर्ड पर्सन के अगेंस्ट में कोई सूट डिस्प्यूट अराइज हुआ है, तब ऐसी कंडीशंस में जो फर्म है वो सूट फाइल नहीं कर सकती। जो फर्म है अगर किसी थर्ड पर्सन के अगेंस्ट में कोई डिस्प्यूट अराइज हो रहा है, जिस पर्सन से कोई बिजनेस कर रहा है या डीलिंग कर रही है, तब ऐसी कंडीशन में उसके अगेंस्ट भी फर्म कोई सूट फाइल नहीं कर सकती। The above two disabilities shall also apply to a claim of set off, और ये दोनों डिसेबिलिटीज जो ऊपर दी गई हैं वो सेट ऑफ के मामले में मालूम अप्लाई होती हैं। कोई सेट ऑफ का मामला है या एनी अदर प्रोसीडिंग है enforcing a right arising out of the contract, contract के अकॉर्डिंग कोई एराइज हुआ है प्रोसीडिंग, तो कोई डिस्प्यूट एराइज हुआ हुआ है, तब ऐसी कंडीशंस में भी नहीं गया था। सेट ऑफ वो होता है जिसमें कोई भी पार्टीज आपसे तो क्या कहते हैं, कोई भी जैसे थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन के अगेंस्ट कोई डिस्प्यूट एराइजेज होता है, उसने कोई क्लेम आप पे किया है, वो तो आपसे क्लेम ले सकती है, बट आपका कोई अगर उसके ऊपर कोई अमाउंट बचता है तब ऐसी कंडीशन में आप उसके अगेंस्ट में, थर्ड पर्सन के अगेंस्ट में भी सूट फाइल नहीं कर सकते सेट ऑफ के लिए, कि वो तो आपसे ले सकता है बट आप उससे अपना कोई भी क्लेम नहीं ले सकते। तो ऐसी कंडीशंस में भी एप्लीकेबल्स नहीं होता है। बट इसका एक्सेप्शंस है, इस फर्म का एक्सेप्शंस है किस किस कंडीशंस में कि नॉन रजिस्टर्ड फर्म के अगेंस्ट ये रूल एप्लीकेबल्स नहीं होते, कौन कौन से मामलों में एप्लीकेबल्स नहीं होते, ये उसका एक्सेप्शन है कि ऐसे सर्कमस्टांसेस में कि फर्म सूट फाइल कर सकती है। The right to sue for dissolutions और for account of dissolving firm और realise the property dissolving firm, कि फर्म अगर फर्म का डिसॉल्व कराना है, विघटित करना है, तब ऐसी कंडीशंस में फर्म सूट फाइल कर सकती है। फर्म का डिसॉल्व कराना है, जो आपको डिसोल्यूशन पढ़ लिया है आपने, कैसे फर्म का डिसोल्यूशन होता है, फर्म डिसॉल्व कैसे होती है, विघटित कैसे होती है, तो उस कंडीशन में कोई भी पार्टनर अगर फर्म को विघटित करना चाहते हैं, डिसॉल्व करना चाहते हैं, तब ऐसी कंडीशन में उसका सूट के लिए सूट फाइल किया जा सकता है। ये इसका एक्सेप्शन है। दूसरा, other for accounts of the dissolve firm, विघटित फर्म के लेखा लेने के लिए जो उसके अकाउंट्स हैं वो मेंटेन है, वो देखने के लिए या वो लेने के लिए जो अकाउंट है उनका पेमेंट्स है या जो बैलेंस है वो देखने के लिए अगर उनका कुछ है तो वो भी आप क्या कहते हैं सूट फाइल कर सकते हो उसके लिए अकाउंट के पर्पज़ के लिए। बट Rely और are realise the property of dissolving the firm. विघटित फर्म की संपत्ति प्राप्त करने का, अगर फर्म डिसॉल्व होगी तब ऐसी कंडीशन में जो आपकी क्या कहते हैं प्रॉपर्टी है उसकी, जो पार्टनर्स हैं वो उसको लेने के लिए सूट फाइल कर सकती हैं। The power to realise the property of an insolvent partner, या कोई इंसॉल्वेंट पार्टनर्स है, किसी दिवालिया भागीदार की संपत्ति के प्राप्त करना है, तब ऐसी कंडीशंस में भी उससे ले सकती हैं। इसी के एक्सेप्शन ऐसे करके भी बता दिए गए हैं, अगर चाहें तो आप ऐसे करके भी लिख सकते हैं। The exception from the disabilities of the non registration, अगर नॉन रजिस्टर्ड फर्म है और ऐसी कंडीशंस में फर्म का रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तब ऐसी कंडीशन में कौन सी चीज़ें एक्सेप्टेबल नहीं है या उसके ऊपर प्रभाव नहीं डालेंगी। तो आप चाहो तो वैसे लिख सकते हो, चाहो तो ऐसे लिख सकते हो। The right to sue for the dissolution, ये केस में कहते हैं Bihari Lal Shyam versus Bihari Lal, Bihari Lal Shyam Sundar versus Union of India case में कह दिया है कि अगर कोई फर्म का विघटित करना है, डिसॉल्व करना है, तब ऐसी कंडीशंस में वो राइट टू सू उसका रहेगा, वो सूट फाइल कर सकता है। फिर दूसरा वही चीज़ आ गई, the right to sue for accounting of the dissolve firm. Firm dissolve का अकाउंट मेंटेन है, अकाउंट की बात आती है, उसकी लेखे की बात आती है, उसके कंडीशन में आप सूट फाइल करने का आपका राइट मेंटेन रहेगा, वो आप ला सकते हो। फिर थर्ड वन फिर वही बात करता है, the right to sue for realising of the assets of the dissolve firm. Dissolve firm की जो संपत्ति है वो लाने की बात हो रही है, तब ऐसी कंडीशन में कर सकते हो। फिर इसी एक्सेप्शंस का सेक्शन 69 क्लॉज 4 बात करता है, प्रोवाइड द फॉलोइंग एक्सेप्शन। कुछ एक्सेप्शन और दिए, जब ऐसी कंडीशन में अनरजिस्टर्ड फर्म है तब ऐसी कंडीशन में उसके कॉन्सिक्वेंसेस इफेक्टिव नहीं होंगे या उस पर कोई प्रोविजंस एप्लीकेबल्स नहीं होंगे। वो कौन से नहीं होंगे? Firms located in areas to which the act does not extend और which are exempted from the operation of the act. जिस एरियाज में कुछ एरियाज लोकेलिटीज होती, कुछ एरियाज ऐसे होते हैं जहां पर क्या कहते हैं सरकार ने इस एक्ट को एप्लीकेबल नहीं किया गया है या वहां पर इससे छूट प्रदान की गई है, तो उस कंडीशंस में ये रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। अगर कोई फर्म है और कोई पार्टनर्स है, डिस्प्यूट एरियाज हो जाते हैं उनके बीच में, थर्ड पर्सन के अगेंस्ट या पार्टनर के अगेंस्ट में, तब ऐसी कंडीशंस में वो पार्टनर्स दूसरे पार्टनर के अगेंस्ट में या थर्ड पर्सन के अगेंस्ट में सूट फाइल कर सकता है कि जिस एरियाज में ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं हो रहा है या जिस एरियाज को इस एक्ट को लागू करने से एग्जेम्प्टेड कर दिया गया या छूट प्राप्त हो गई है, तो उस एरियाज में फिर ये चीज़ें लागू नहीं होंगी। नॉन रजिस्टर्ड फर्म है और कोई डिस्प्यूट एराइज हो जा रहा है और उन एरियाज में जहाँ पर ये एक्ट एप्लीकेबल नहीं होता है तो वो अदर पर्सनस के अगेंस्ट या थर्ड पर्सन के अगेंस्ट भी सूट फाइल कर सकते हैं। Proceeding etcetera exact not exceeding rupees in value hundred value. अगर कोई वैल्यूएशन है प्रॉपर्टीज़ का, कोई डिस्प्यूट अराइज हुआ और प्रॉपर्टी का वैल्यूएशन लेस देन हंड्रेड रुपीज़ है, तब ऐसी कंडीशन में ये एक्ट एप्लीकेबल्स नहीं होगा। तो ऐसी कंडीशंस में एक्ट एप्लीकेबल नहीं होगा। बाकी अदर सर्कमस्टांसेस में अगर फर्म अनरजिस्टर्ड है और तब उसके कॉन्सिक्वेंसेस बहुत ज़्यादा ख़राब हैं, तो इसी कंडीशन में फर्म का REGISTRATION असेंशियल मान लिया जाता है, तो फर्म को REGISTRATION कराना ज़रूरी हो जाता है। एक केस आप चाहें तो इसमें एक लिख सकते हैं, Oriental Fire and General Insurance Company Limited versus Union of India. Oriental Fire and General Insurance Company Limited versus Union of India, AIR 1991। इसमें एक अनरजिस्टर्ड फर्म ने बीमा कंपनी पर वाद किया। जो अनरजिस्टर्ड फर्म थी उसने बीमा कंपनी पर सूट फाइल किया, डिस्प्यूट अराइज हुआ था। तो कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि मुकदमा चलाने के योग्य नहीं थी क्योंकि फर्म जो थी वो अनरजिस्टर्ड थी, इसलिए वो सूट फाइल नहीं कर सकती क्योंकि फर्म का REGISTRATION नहीं हुआ था। अगर फर्म रजिस्टर्ड है तो ऐसी कंडीशन बीमा कंपनी पर वो सूट फाइल नहीं करा सकती। एक बहुत अच्छा केस है Shri Ram Finance Corporation versus Yasin Khan. Shri Ram Finance Corporation versus Yasin Khan. इस वाद में वाद दायर करने वाले व्यक्ति वाद दायर करने की तिथि को फर्म के रजिस्ट्रार के भागीदार के रूप में दर्ज नहीं थे। भाई जिस डेट को उन्होंने सूट फाइल किया था फर्म का कोर्ट में, उस डेट को रजिस्ट्रार के यहाँ वो फर्म रजिस्टर्ड नहीं थी। जो रजिस्टर्ड में फर्म थी उसमें भागीदार के रूप में एंट्री नहीं थी उन लोगों की। जिन लोगों ने वाद दायर करने की तारीख को फर्म का भागीदार बताया था वे वास्तव में पार्टनर थे ही नहीं, क्योंकि उसमें उनकी एंट्री नहीं थी रजिस्टर ऑफिस में, क्योंकि फर्म भी रजिस्टर्ड नहीं थी और ना ही उनके पार्टनर उसमें रजिस्टर्ड थे। और उन्होंने मेंशन किया था कि उन्होंने इस डेट को फर्म, जिस डेट को सूट फाइल किया उस डेट को फर्म के रजिस्टर्ड पार्टनर थे। उसमें तो कैसे थे, टू माइनर्स थे और एक नया भागीदार उसमें इंट्रोड्यूस हुआ था जिसकी सूचना रजिस्ट्रार को नहीं दी गई थी। तो कोर्ट ने निर्णय दिया क्योंकि फर्म कैसी थी, अनरजिस्टर्ड की, जिस डेट को सूट फाइल किया गया था उस डेट को वो फर्म के रजिस्टर्ड पार्टनर नहीं थे, तो ऐसी कंडीशन में वो सूट फाइल नहीं कर सकते। तो ऐसी कंडीशन में अगर सूट फाइल नहीं कर सकते, अनरजिस्टर्ड है, तो सूट फाइल करने का कोई भी आपको पास राइट नहीं है। क्लियर? इसकी स्टडी कीजिए, फिर कल हम इस पर डिस्कस करते हैं। कोई भी अगर आपकी प्रॉब्लम्स होती है तो कल इसका लेक्चर्स है, कल इसमें बात करेंगे। ये थर्ड यूनिट का आपका लास्ट लेक्चर था। Thank you.